तेईसवीं राज्य स्तरीय शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता में किस जोन ने पहला स्थान हासिल किया है? तो इनका सही आंसर होगा बस्तर जोन ने हासिल किया है। याद रखें दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तेईसवीं राज्य स्तरीय क्रीड़ा प्रतियोगिता में बस्तर जोन ने पहला स्थान हासिल किया है। अब बस्तर जिला के बारे में याद रखेंगे। बस्तर जिला का गठन 1948 में किया गया है। बस्तर जिला का जिला मुख्यालय जगदलपुर है। बस्तर में तीन विधानसभा क्षेत्र याद रखेंगे, जिसमें बस्तर याद रखना है, दूसरा याद रखेंगे चित्रकूट याद रखना है और तीसरा याद रखेंगे जगदलपुर विधानसभा क्षेत्र याद रखेंगे। साथ ही बस्तर में एक लोकसभा क्षेत्र याद रखेंगे, जिसमें बस्तर एक लोकसभा क्षेत्र याद रखेंगे। बस्तर में खनिज में मुख्य रूप से हीरा तोकापाल से पाया जाता है, इसे याद रखेंगे। साथ ही बक्साइट, बक्साइट मुख्य रूप से आसना, तारापुर, कुदरवाही से पाया जाता है। कुदरवाही से याद रखेंगे, कुदरवाही इंपॉर्टेंट है, बक्साइट पाया जाता है वहाँ। अबरक याद रखेंगे, अबरक, अबरक भी दरभा घाटी से पाया जाता है, इसे याद रखेंगे। साथ ही बस्तर में प्रमुख रूप से तीन नदी याद रखेंगे, जिसमें से सबरी नदी, सबरी नदी है और इंद्रावती नदी, कांकेर नदी, मूंगाबहार नदी याद रखेंगे। चित्रकूट जलप्रपात याद रखेंगे जो इंद्रावती नदी पर स्थित है। यह छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा और सबसे चौड़ा जलप्रपात है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बने हुए हैं। इसे भारत का नियाग्रा भी कहा जाता है, इसलिए इसे याद रखेंगे। तीरथगढ़ जलप्रपात याद रखेंगे, जिसमें तीरथगढ़ जलप्रपात मूंगाबहार नदी में स्थित है। साथ ही याद रखेंगे तामड़ा घूमड़, तामड़ा घूमड़ विंता घाटी में स्थित है, इसे याद रखेंगे। तामड़ा घूमड़ में विंता घाटी को बस्तर का कश्मीर कहा जाता है। कश्मीर कहा जाता है, किसे कहा जाता है? तो विंता घाटी को बस्तर का कश्मीर कहा जाता है, इसे याद रखेंगे। बस्तर में कांकेर घाटी याद रखना है। कांकेर घाटी का गठन 1982 में किया गया है, इसे याद रखेंगे। 1982 में कांकेर घाटी का गठन किया गया है। यह छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है, इसलिए याद रखेंगे। मात्र यह 200 वर्ग किलोमीटर तक फैला है। यह छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा है, इसलिए याद रखना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। राजकीय पक्षी पहाड़ी मैना कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में एक और पॉइंट जोड़ लीजिए, इसमें एशिया का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया था, लेकिन वर्तमान में यह बायो रिजर्व घोषित नहीं है। चलिए अब याद रखेंगे, संसदीय सचिव रेखचंद जैन ने 23वीं राज्य स्तरीय शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता के तहत जगदलपुर में आयोजित सुब्रतो मुखर्जी कप फुटबॉल के विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किया है। 4 दिवसीय फुटबॉल प्रतियोगिता में 14 वर्ष बालक, 17 वर्ष बालक और 17 वर्ष बालिका 3 वर्ग में बस्तर जोन की टीम ने पहला स्थान हासिल कर ओवरऑल चैंपियन का खिताब अपने नाम किए हैं। इसका आयोजन बस्तर मतलब जगदलपुर में आयोजित किया गया है। प्रथम स्थान बस्तर जोन ने प्राप्त किया है, दूसरा स्थान सरगुजा ने और तीसरा स्थान दुर्ग जोन ने प्राप्त किया है। याद रखेंगे तीनों को, पहला स्थान जगदलपुर, दूसरा स्थान माफ कीजिएगा, पहला स्थान बस्तर जोन, दूसरा स्थान सरगुजा और तीसरा स्थान दुर्ग जोन ने प्राप्त किए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य सरकार द्वारा नायब तहसीलदारों को अब राजपत्रित अधिकारी का दर्जा दिया गया है? तो इनका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़ सरकार ने नायब तहसीलदारों को अब राजपत्रित अधिकारी का दर्जा दिया गया है। याद रखेंगे, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने नायब तहसीलदारों के लिए बड़ी घोषणा की है, जिसमें प्रदेश के नायब तहसीलदारों को अब राजपत्रित अधिकारी का दर्जा दिया गया है। मुख्यमंत्री ने रविवार को कनिष्ठ प्रशासनिक सेवा संघ के प्रांतीय सम्मेलन में इनकी घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि कनिष्ठ प्रशासनिक सेवा के अधिकारी प्रशासन के महत्वपूर्ण अंग है। राजस्व अधिकारियों ने कोविड के समय महत्वपूर्ण जिम्मेदारी निभाने और लोगों को सहायता पहुंचाने का काम किया था, जिसकी पूरे देश में छत्तीसगढ़ की सराहना हुई थी। छत्तीसगढ़ की दुर्गा चंद्राकर ने 8वीं संयुक्त भारतीय खेल दुबई ओपन इंटरनेशनल में कौन सा पदक जीतकर छत्तीसगढ़ और भारत का नाम रोशन किया है? तो इनका सही आंसर होगा स्वर्ण पदक जीतकर छत्तीसगढ़ का नाम रोशन किए हैं। आप इमेज में देख सकते हैं, ये है कुमारी दुर्गा चंद्राकर जी। चलिए याद रखेंगे, भारत से छत्तीसगढ़ के गरियाबंद जिले के आदिवासी अंचल चूरानगर की कुमारी दुर्गा चंद्राकर ने बॉक्सिंग चैंपियनशिप टूर्नामेंट में 50 किलोग्राम वर्ग की फ्री स्टाइल में फाइनल में श्रीलंका की मेरी थॉमसन को हराकर गोल्ड मेडल अपने नाम किए हैं। याद रखेंगे, श्रीलंका की मेरी थॉमसन को हराकर गोल्ड मेडल प्राप्त किए हैं। कुमारी दुर्गा चंद्राकर संबंधित खेल याद रखेंगे, बॉक्सिंग से संबंधित है Durga Chandrakar ji. Boxing championship tournament का आयोजन दुबई में किया गया है। इसका आयोजन 1 अगस्त 2023 से 6 अगस्त 2023 तक किया गया है।
शामिल देश इसमें Kenya, Bharat, Philippines, Dubai, Thailand, Nepal, Sri Lanka, Maldives और पाकिस्तान के खिलाड़ियों ने इसमें भाग लिए हैं। इसमें याद रखेंगे इसका आयोजन 1 अगस्त 2023 से 6 अगस्त 2023 में किया गया है। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखेंगे दुर्गा चंद्राकर बॉक्सिंग खेल से संबंधित हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्र सरकार ने ऑयल इंडिया लिमिटेड को किस ग्रुप में शामिल किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा महारत्न कंपनी के ग्रुप में ऑयल इंडिया लिमिटेड को शामिल किया है। याद रखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आने वाले एग्जाम में इससे क्वेश्चन आपको आराम से मिल जाएंगे, इसलिए ऑयल इंडिया लिमिटेड के बारे में जितने भी जानकारी है आप उसे अच्छे से याद रखेंगे। केंद्र सरकार ने ऑयल इंडिया लिमिटेड को अपग्रेडेशन करके महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। वित्त मंत्रालय के इस फैसले के साथ ही अब देश में कुल 13 महारत्न कंपनियां हो गई हैं। नवरत्न कंपनी को महारत्न कंपनी बनने के लिए कुछ महत्वपूर्ण क्राइटेरिया को फुलफिल करना होता है, जिसमें महारत्न कंपनी का दर्जा केवल नवरत्न कंपनी को ही अपग्रेडेशन किया जाता है। इसके लिए पिछले 3 सालों का औसतन टर्नओवर 25,000 करोड़ रुपए का ज़्यादा होना चाहिए। औसतन प्रॉफिट 2,500 करोड़ रुपए का होना जरूरी है। इसका ग्लोबल प्रेजेंसी भी जरूरी है। ऑयल इंडिया लिमिटेड का स्थापना 1959 में किया गया है। इसका मुख्यालय असम में है। इनके चेयरमैन का नाम भी याद रखेंगे, इनका चेयरमैन डॉक्टर रंजीत रत्न है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र की सीमा पर कौन सा जलाशय स्थित है? इनका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र की सीमा पर मनोहर सागर जलाशय स्थित है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, अभी हाल ही में यह चर्चा का विषय है। छत्तीसगढ़ की सीमा पर स्थित बागनदी गांव में सैकड़ों एकड़ जमीन पर मनोहर सागर जलाशय स्थित है। अविभाजित मध्य प्रदेश के दौरान इसका निर्माण किया गया है। इस जलाशय के डूबन और आसपास में बसे 32 गांव के किसान वर्षों से पानी की मांग कर रहे हैं। बागनदी गांव के ग्रामीण वर्षों से जलाशय के समय भी पर्यटक स्थल और अस्थि विसर्जन स्थल बनाने की मांग करते आ रहे हैं, पर जलाशय का पूरा नियंत्रण महाराष्ट्र सरकार के पास होने की वजह से छत्तीसगढ़ सरकार कोई पहल नहीं कर पाई है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ हर्बल उत्पाद को देश भर के सभी केंद्रीय भंडार स्टोर पर उपलब्ध कराने के लिए छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ और किसके मध्य एमओयू पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो इनका सही आंसर होगा केंद्रीय भंडार और आईआईएम रायपुर के मध्य एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। जिनका सही आंसर ए और बी दोनों हो जाएगा। याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ और केंद्रीय भंडार और आईआईएम रायपुर के मध्य यह हस्ताक्षर किया गया है। आईआईएम का फुल फॉर्म याद रखेंगे, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट है, इसे याद रखेंगे। चलिए ध्यान देंगे, छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ आईआईएम रायपुर और केंद्रीय भंडार ने छत्तीसगढ़ हर्बल को लेकर एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। एमओयू से संबंधित कई बार एग्जाम में क्वेश्चन इनके फुल फॉर्म से संबंधित पूछे गए हैं, इसे याद रखेंगे। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है। इसके तहत सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज कोऑपरेटिव के सभी केंद्रीय भंडार स्टोर पर छत्तीसगढ़ हर्बल के उत्पाद उपलब्ध होंगे। प्रदेश के स्व सहायता समूह की महिलाओं के आर्थिक विकास के लिए यह तीनों संस्थाएं मिलकर काम करेंगी। छत्तीसगढ़ हर्बल भारत का पहला लघु वनोपज आधारित ब्रांड बनने की दिशा में तेजी से विकसित हो रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। ऐतिहासिक बस्तर दशहरा इस साल 75 दिनों की जगह कितने दिनों तक आयोजित की जाएगी? तो इनका सही आंसर होगा 107 दिनों तक बस्तर दशहरा इस साल मनाया जाएगा। याद रखेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि विश्व चर्चित बस्तर दशहरा है। छः सालों से 615 सालों से माफ़ कीजिएगा 615 सालों से बस्तर में यह दशहरा मनाया जा रहा है, जिसे 75 दिनों तक ही मनाया जाता था। अब लेकिन इसे 107 दिनों तक इस साल मनाया जाएगा। अब बात आती है बस्तर जिला के बारे में। बस्तर जिला के बारे में याद रखेंगे, बस्तर जिला का गठन 1948 में किया गया है। बस्तर जिला को ही साल वनों का द्वीप कहा जाता है और जनजातीय भूमि भी कहा जाता है। बस्तर जिला में याद रखेंगे, बस्तर जिला का जिला मुख्यालय जगदलपुर है। बस्तर में टीकरा मिट्टी को याद रखना है। टीकरा मिट्टी से कई बार क्वेश्चन बने हुए हैं, इसे टीकरा मिट्टी के बारे में जरूर याद रखेंगे। साथ ही खनिज में याद रखेंगे, हीरा, बॉक्साइट और अभ्रक प्रमुख मात्रा में पाए जाते हैं। साथ ही याद रखेंगे, बस्तर जिला को अलग कर उन्नीस सौ अंठानवे में दो जिला का गठन किया गया, जिसमें कांकेर जिला और दंतेवाड़ा जिला उन्नीस सौ अंठानवे में बस्तर से ही बनाया गया। 2007 में भी बनाया गया है, उसे भी याद रखना है। नारायणपुर को 2007 में बस्तर से अलग कर बनाया गया है। 2012 में भी याद रखेंगे, 2012 में कोंडागांव को बस्तर से अलग कर बनाया गया है। नदी के बारे में याद रखेंगे, जिसमें सबरी नदी याद रखेंगे, इंद्रावती नदी याद रखेंगे, कांकेर नदी याद रखेंगे और मूंगा बहार नदी को जरूर याद रखेंगे। जलप्रपात के बारे में भी याद रखेंगे, जिसमें चित्रकूट जलप्रपात जरूर याद रखना है।
चित्रकूट जलप्रपात को याद रखना है। चित्रकूट सबसे बड़ा और सबसे चौड़ा जलप्रपात छत्तीसगढ़ का है। भारत का नियाग्रा भी इसी चित्र जलप्रपात को कहा जाता है। साथ ही याद रखेंगे तीरथगढ़ जलप्रपात को याद रखेंगे जो मुंगा नदी पर स्थित है। तामड़ा घूमर को याद रखेंगे, मड़वा जलप्रपात को भी याद रखेंगे, चित्रधारा जलप्रपात को भी याद रखेंगे, महादेव घूमर को भी याद रखेंगे। साथ ही एक राष्ट्रीय उद्यान याद रखेंगे, कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान को आपको याद रखना है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बने हुए हैं क्योंकि छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है जिसका क्षेत्रफल 200 किलोमीटर, ओनली 200 किलोमीटर ही है। राष्ट्रीय पक्षी पहाड़ी मैना कांकेर घाटी क्षेत्र में ही अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, इसे भी याद रखेंगे। चलिए याद रखेंगे बस्तर दशहरे की शुरुआत श्रावण हरियाली अमावस अर्थात 17 जुलाई से किया गया है। इस दिन रथ बनाने के लिए जंगल से पहली लकड़ी ठुरलू खोटला माचकोट के जंगल से ग्रामीणों द्वारा लाया जाता है। इस रस्म को पाट यात्रा कहा जाता है। याद रखेंगे पाट यात्रा कहा जाता है। वर्षों से चली आ रही परंपरा के अनुसार पाट यात्रा के लिए ठुरलू खोटला लाने का जिम्मा बिलौरी के ग्रामीणों को दिया गया है। ऐतिहासिक बस्तर दशहरा इस साल पुरुषोत्तम मास के चलते 75 दिनों की जगह 107 दिनों का किया गया है। याद रखेंगे पुरुषोत्तम मास के कारण 75 दिनों तक चलने वाले बस्तर दशहरा को 107 दिनों तक किया गया है। बस्तर दशहरा बस्तर दशहरा से संबंधित थोड़ा इतिहास भी देख लेते हैं, जिसमें रियासतकालीन बस्तर के इतिहास के संदर्भित ग्रंथों के अनुसार वर्ष 1408 में बस्तर महाराजा पुरुषोत्तम देव के जगन्नाथपुरी की तीर्थ यात्रा में पहुंचने पर उड़ीसा के महाराजा द्वारा रथपति की उपाधि के साथ रथ प्रदान कर भगवान जगन्नाथ, सुभद्रा, भद्र स्वामी के विग्रह के साथ विदा करने से जुड़ा हुआ है। तब यानी 615 वर्षों से अनवरत बस्तर दशहरा और गोचा रथ यात्रा महोत्सव का आयोजन किया जाता है। याद रखेंगे 615 वर्षों से अनवरत बस्तर दशहरा और बस्तर गोचा रथ यात्रा महोत्सव मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में 17 जुलाई से निम्न में से किसे शुरू किया गया है? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिनमें से हरेली तिहार और छत्तीसगढ़िया ओलंपिक, पौधारोपण अभियान, उपरोक्त में से सभी। तो इनका सही आंसर होगा 17 जुलाई से निम्न में से उपरोक्त सभी को शुरू किया गया है। याद रखेंगे जिसमें 17 जुलाई को ही हरेली तिहार मनाया गया है। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का शुरुआत भी 17 जुलाई से ही किया गया है। पौधारोपण का अभियान भी 17 जुलाई से किया गया है। आपको एग्जाम में इसी तरह से क्वेश्चन आराम से देखने को मिल सकते हैं, इसलिए इन तीनों पॉइंट को याद रखेंगे। याद रखेंगे छत्तीसगढ़ के श्रावण मास का त्यौहार हरेली सोमवार को मनाया गया है।
इस दिन से छत्तीसगढ़िया ओलंपिक तथा पौधारोपण अभियान की शुरुआत की गई है, जिसमें छत्तीसगढ़िया खेलों से जुड़ा ओलंपिक 17 जुलाई को शुरू होकर 27 सितंबर तक आयोजित की जाएगी। याद रखेंगे 17 जुलाई से 27 सितंबर तक आयोजित किया जाएगा। छह चरणों में चलने वाली यह प्रतियोगिता राजीव युवा मितान क्लब स्तर पर नॉकआउट पद्धति से शुरू की गई है। इधर वन विभाग द्वारा हरेली से ही प्रदेश में पौधारोपण शुरू करते हुए मुक्त पौधा बांटने की भी शुरुआत की गई है। यह अभियान शहरों से गांव तक चलाया जाएगा। सीएम भूपेश बघेल ने हरेली पर लोगों से पौधारोपण के बाद हैशटैग हरियर हरेली के साथ सोशल मीडिया में अपलोड करने का भी आग्रह किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ राज्य योजना आयोग के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो इनका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़ राज्य योजना आयोग के नए अध्यक्ष श्री प्रेम सिंह टेकाम को बनाया गया है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी हाल ही में मंत्रिमंडल में बदलाव किए हैं, इसलिए इन सभी पॉइंट को याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ राज्य योजना आयोग के अध्यक्ष प्रेम सिंह टेकाम को बनाया गया है। इसके साथ ही उन्हें कैबिनेट मंत्री का भी दर्जा दिया गया है। अब तक योजना आयोग के अध्यक्ष मुख्यमंत्री हुआ करते थे, अब पहली बार प्रेम सिंह टेकाम को ये जिम्मेदारी दी गई है। याद रखेंगे छत्तीसगढ़ का योजना आयोग का पहली अध्यक्ष प्रेम सिंह टेकाम को याद रखेंगे। मुख्यमंत्री के अलावा उप मुख्यमंत्री टी एस सिंहदेव को ऊर्जा विभाग दिया गया है। ताम्रध्वज साहू को कृषि और जैव प्रौद्योगिकी विभाग अतिरिक्त प्रभार में दिया गया है। रविंद्र चौबे को भी शिक्षा और सहकारिता विभाग का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। वहीं पूर्व पीसीसी चीफ मोहन मरकाम को एसटी, एससी, ओबीसी और अल्पसंख्यक विभाग का मंत्री बनाया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में निम्न में से किसकी आत्मकथा का नई दिल्ली में विमोचन किया गया है? इनका सही आंसर होगा श्री विश्वभूषण हरिचंदन का आत्मकथा का पुस्तक नई दिल्ली में विमोचित किया गया है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल श्री विश्वभूषण हरिचंदन द्वारा लिखित आत्मकथा बेटर नॉट येट ओवर का विमोचन नई दिल्ली में राष्ट्रीय विधि आयोग के अध्यक्ष श्री ऋतुराज अवस्थी और उड़ीसा के पूर्व मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश श्री वी गोपाल गोडे ने किया है। याद रखेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दिल्ली में इनका विमोचन किया गया है। इसका विमोचन श्री ऋतुराज अवस्थी ने किया है। मूल रूप से उड़ीसा भाषा में लिखी गई इस आत्मकथा को अंग्रेजी में अनुवाद प्रसिद्ध लेखक और अकादमी पुरस्कार विजेता प्रोफेसर भगवान जय सिंह ने किया है। याद रखेंगे इस पुस्तक का उर्दू भाषा से अंग्रेजी भाषा में प्रोफेसर भगवान जय सिंह ने किया है अनुवाद में। इस अवसर पर श्री हरिचंदन ने कहा है कि आत्मकथा में उन्होंने अपने जीवन के संघर्षों और उनसे मिली सीख को साझा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा चलाई जा रही हेलो जिंदगी अभियान निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इनका सही आंसर होगा हेलो जिंदगी अभियान नशे के खिलाफ चलाई जा रही एक महत्वपूर्ण अभियान है। याद रखेंगे दोस्तों, इन छोटे छोटे अभियानों से भी क्वेश्चन आराम से बनाए जाते हैं। छत्तीसगढ़ में नशे के खिलाफ हेलो जिंदगी अभियान रायपुर जिले से चलाई जा रही है। इसका शुभारंभ पुलिस महानिदेशक रायपुर रेंज अजय यादव द्वारा 15 जुलाई 2023 को जन जागरूकता के लिए तैयार की गई गाड़ी को हरी झंडी दिखाकर रवाना किए हैं। यह अभियान 15 जुलाई 2023 से 15 अगस्त 2023 तक चलाया जाएगा। इस जन जागरूकता अभियान के साथ ड्रग्स पेडलर और नशे के अवैध कारोबार पर भी कार्रवाई तेज की जाएगी। याद रखेंगे, इसमें 15 जुलाई से 15 अगस्त 2023 तक चलाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में कितने रेलवे स्टेशनों के पुनः विकास की आधारशिला रखी है? तो इनका सही आंसर होगा 508 रेलवे स्टेशनों की पुनः विकास की आधारशिला रखी है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर के 508 रेलवे स्टेशनों के पुनः विकास की आधारशिला रखी है। इन स्टेशन के विकास पर 24,470 करोड़ रुपए से अधिक की लागत आएगी। यह 27 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में फैला हुआ है। भारतीय रेलवे ने अमृत भारत स्टेशन योजना में छत्तीसगढ़ के 7 रेलवे स्टेशन का चयन किया गया है, जिसमें योजना अंतर्गत छत्तीसगढ़ के रायपुर, बिलासपुर, दुर्गा, भिलाई पावर हाउस और महासमुंद, तिल्दा नेवरा और अकलतरा रेलवे स्टेशन का चयन किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।